देखिए, मैंने जो लौटाने का जो फैसला किया, मैं आपको बहुत अच्छी तरह स्पष्ट कर देता हूँ कि मैं Congress के अंदर कभी भी किसी पद और प्रतिष्ठा के लिए नहीं आया था। वो ईश्वर की कृपा से मेरे पास ऑलरेडी बहुत अच्छी है। किसी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से मेरे पास ईश्वर की कृपा से लोग मुझे ज़्यादा बेहतर मानते हैं। अब यहाँ ये अकेला सवाल एक था कि पार्टी ये चाहती थी मैं चुनाव लड़ूं और ऑलमोस्ट सभी नेताओं ने मुझे ये कहा था कि मुझे चुनाव लड़ना है। मैंने पार्टी का टिकट नहीं मांगा था, मैं बहुत ही जिम्मेदारी से ये बात कहना चाहता हूँ, मैंने पार्टी का टिकट नहीं मांगा था, बल्कि शुरुआती दौर में तो मैंने उन्हें मना किया था कि मैं चुनाव लड़ने में दिलचस्पी नहीं रखता। मगर मुझे ये कहा गया कि अगर भाई राहुल गांधी जी की जो न्याय यात्रा है, ये आपको उसको ताकत देने का समय, और मैं ये मानता हूँ कि राहुल गांधी जिस दर्शन के पीछे, जिस विचार के पीछे पूरे देश भर के अंदर चल रहे हैं, मेरे को ऐसे में उनके साथ जाके खड़ा होना चाहिए था। और इसी भावना के चलते मैंने जो पार्टी ने जो टिकट जो मुझे दिया, मैंने उसको स्वीकार किया और उन सबको आभार प्रकट किया, क्योंकि उन सब लोगों की मान्यता थी, भले हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी हों या हमारे महामंत्री जो प्रभारी हैं वो हों या हमारे विपक्षी दल के नेता हों, तो वो सब चाहते थे मैं चुनाव लड़ूं। Jaipur के सारे जितने भी विधायक और विधायक के जो हमारे जो थे, उनमें भी एक कंसेंसस थी कि मुझे चुनाव लड़ना चाहिए। बल्कि एक विधायक ने तो मुझे ये तक कहा कि अगर आप इस वक्त अगर आप चुनाव नहीं लड़ेंगे तो यानी आप राहुल गांधी जी को प्यार नहीं करते। अब यहाँ एक प्रश्न है कि अगर मेरी प्रतिबद्धता के ऊपर कोई सवाल उठा रहा है, मेरे इंटीग्रिटी के ऊपर कोई सवाल उठा रहा है, तो ये मेरे लिए बहुत एक पीड़ादायक एक एक विषय था। क्योंकि आपको मैं बहुत अच्छी तरह बता देता हूँ कि मेरा जो परिवार है 1938 से Congress के अंदर है और ये वो दौर था जबकि rajasthan में तो राजाओं का राज था। मेरे Jaipur के प्रजामंडल को बनाने में मेरे परिवार का बहुत बड़ा योगदान रहा। मेरे ब्रदर ने Jaipur के अंदर Congress को इस कदर ऊंचा उठाने की चेष्टा की कि आज भी Jaipur जिला Congress का जो कार्यालय है उसका नाम ही सुरेश शर्मा भवन है। मेरी रग रग के अंदर Congress का वो जो अकीदा, Congress का जो दर्शन है, Congress का जो विचार है, वो मेरी रगों के अंदर है। मेरा ये इस बारे में बहुत ही स्ट्रांग बिलीफ है कि जो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखा था कि भारत माता की जय तब तक सुनिश्चित नहीं हो सकती जब तक कि उस ज़माने के हिसाब से 33 करोड़ लोगों की जीत सुनिश्चित नहीं कर ले, और आज के दौर में 145 करोड़ लोगों की जीत सुनिश्चित नहीं कर ले, भले वो किसी जाति किसी मजहब का इंसान हो। मैं इस बात को बहुत अच्छी तरह इंक्लूसिव नेशनलिज्म का मैं बहुत बड़ा प्रोपाउंडर हूँ। मैं मानता हूँ कि अगर इस देश को इकट्ठा रहना है तो न वो धर्म इकट्ठा रख सकता, न भाषा रख सकती, न सांस्कृतिक रख सकती। अगर देश को अगर कोई इकट्ठा रख सकता है तो हमारा एक साझा सपना रख सकता है, और इस साझे सपने के अंदर कोई भी अगर आप जाति का भेद करते हैं, किसी धर्म का भेद करते हैं, तो फिर आप मॉडर्न स्टेट या मॉडर्न नेशनहुड के अपने आप में बहुत ज़्यादा खिलाफ इंसान हैं।
तो अब यहाँ एक बात है कि जिस इंसान ने लगातार केवल इसी विचार को हर प्लेटफॉर्म के ऊपर रखा, और भारत के अंदर तो विमर्श जो है वो अपने आप के अंदर एक परंपरा है। शंकराचार्य ने दिग्विजय की बात की, शंकर दिग्विजय एक ऑटोबायोग्राफी भी उनकी है कि हर जगह जाइए अपने विचारों से अपोनेंट्स के विचार को पराभूत कीजिएगा। तो दक्षिण पंथ के अगर मंच के ऊपर मुझे बुलाया गया और मैंने वहाँ जाकर अगर ये बात की कि पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो साइंटिफिक जो टेम्परामेंट देने की बात है कि जब तक युवाओं के अंदर एक साइंटिफिक टेम्परामेंट नहीं होगा देश आगे नहीं बढ़ सकता, मुझे नहीं लगता कि मैंने कोई अपराध किया। अगर पंडित जी की बात कहना अगर अपराध है, अगर गांधी जी की, गांधी का जो पंक्ति के पीछे खड़े हुए इंसान को अगर आगे लाने की बात कहना, किसी भी मंच के ऊपर जाके कहना अगर अपराध है तो फिर मैं अपराधी हूँ। और अगर कुछ लोग जिनकी किसी भी ढंग की कोई सेकुलरिज्म में प्रतिबद्धता नहीं है, अच्छी तरह आप समझ लीजिएगा, इस देश को ना जितनी केसरिया कट्टरता इस देश के लिए खतरनाक है, उतनी हरी कट्टरता भी खतरनाक है। देश धर्मों के आधार पर नहीं चलते, देश विचार के आधार पर चलते हैं। कुछ कतिपय लोगों ने जो ऐसे चोले के अंदर बैठे हुए हैं, उन्होंने मेरे खिलाफ एक षड्यंत्र क्रिएट किया और मैं उस षड्यंत्र से, क्योंकि दो दिन लगातार ट्विटर पे ट्रेंड आ रहा है और वो भी मेरे जैसे व्यक्ति के बारे में जिसको राजस्थान का एक एक इंसान जानता है कि sunil sharma की प्रतिबद्धता किस चीज़ के अंदर है, राजस्थान की Congress का हर इंसान जानता है। मैंने सालों वहाँ पे ट्रेनिंग दी है, मैं वहाँ पे मैं वक्ताओं और प्रवक्ताओं के मैंने ट्रेनिंग कैंप्स लगाए। राजस्थान के ही नहीं, राजस्थान से जितने भी आज की तारीख के अंदर मीडिया के जितने भी प्रवक्ता हैं वो वो लोग हैं जो मेरे से मैंने उनको प्रशिक्षित किया है और उस विचार के बारे में प्रशिक्षित किया, उस दर्शन के बारे में प्रशिक्षित किया है। आज अगर उस विचार और दर्शन को कहीं रखना भी अगर अपराध हो गया है तो ये तो अपने आप में बहुत ही एक मेरे लिए एक विडंबना की बात थी। देखिए, न तो मैं किसी पावर का हंगरी हूँ और न मुझे कोई सत्ता चाहिए। मेरे लिए एमपी एमएलए बनना बहुत बड़ी बात नहीं है, मेरे लिए वो विचार प्रमुख है। मैं उस विचार के लिए प्रतिबद्ध था और प्रतिबद्ध हूँ, मगर मेरे उस विचार के ऊपर अगर कोई अगर क्वेश्चन उठाता है और अगर मेरे, मुझे लगता है कि कम से कम मेरे लोगों को मुझे डिफेंड करना चाहिए था, मगर उन लोगों ने मुझे डिफेंड नहीं किया, तो मेरे, मेरे लिए ये अपने आप में एक बहुत एक पीड़ादायक बात थी। मैं मानसिक यंत्रणा में था, दो दिन मैं मानसिक यंत्रणा में रहा, दो दिन मुझे नींद नहीं आई। मुझे लगा कि जिस विचार के लिए मैंने अपना पूरा जीवन लगा दिया, अगर उस विचार के लिए मेरी प्रतिबद्धता को अगर प्रश्न उठा, उठाया जा रहा है और उसके ऊपर अगर कोई बात कर कहने को तैयार नहीं है, तो ये मेरे लिए वेदना की बात थी। ऐसे में मैं, और फिर दूसरी बात ये भी है कि अगर कुछ लोग ये मानते हैं कि मैं अगर ऐसा हूँ तो निसंदेह उससे पार्टी को नुकसान होगा। I love this party, I love this philosophy, I love this thought. तो मुझे लगा कि अगर मेरे होने से अगर पार्टी को लॉस होता है तो मैं, देखिए विक्रमादित्य की वो कहानी है कि असल माँ और नकल माँ। असल माँ कह देती है कि बच्चा दे दो, इसको काटने नहीं दूंगी। तो मैंने बच्चा दे दिया कि भाई इसको काटिए मत, आप किसी और को दे दीजिए, बच्चा सुरक्षित रहना चाहिए।
कटना नहीं चाहिए। तो मेरे मन में के लिए एक भावना थी कि Congress जो है वो विक्रमादित्य की वो माँ वाली जो कहानी है कि बच्चा सुरक्षित रहे, आगे जाए, किसी के भी हाथ में रहे, जरूरी नहीं मेरे हाथ में रहे, किसी के भी हाथ में रहे। इसलिए मैंने तत्काल ये निर्णय लिया कि मुझे पार्टी का जो टिकट है वो ससम्मान हाईकमांड को वापस लौटा देना चाहिए, जिसे पार्टी हाईकमांड जिसको भी चाहे उसको टिकट दे। मैं ये मानता हूँ कि, और इसमें भी बताता हूँ, आप ये कहेंगे कि आप इतने आहत क्यों गए। मैं आपको गांधी जी की एक बात कोट करना चाहता हूँ जो 20 जनवरी 1948 को गांधी जी ने कही थी, जब गांधी जी की सभा के अंदर बम विस्फोट हुआ तो वल्लभ भाई पटेल पहुंचे कि आप बापू आपकी सिक्योरिटी हमें लगानी है। गांधी जी ने कहा कि अगर एक भी इंसान अगर देश का चाहता है मैं मर जाऊं तो फिर मुझे जीने जिंदा रहने का नैतिक हक नहीं है। अगर एक भी व्यक्ति अगर मेरी प्रतिबद्धता पे अगर प्रश्न उठाता है तो मैं लाल बहादुर शास्त्री की लीग के अंदर लीडरशिप करना चाहता हूँ। अगर किसी को भी मेरी प्रतिबद्धता पे संदेह है तो फिर मैं विनम्रता से ये कहूँगा कि अगर मुझ मेरी प्रतिबद्धता पे संदेह है तो आप किसी को भी दीजिएगा। मैंने इसीलिए विनम्रता से ये कही बात, क्योंकि मैं मेरे लिए विचार प्रमुख है, मेरे लिए विचार प्रमुख है, न मेरे लिए पद प्रमुख है, न मेरे लिए कोई और चीज़ प्रमुख है। विचार प्रमुख है, वो दर्शन प्रमुख है, और वो दर्शन के लिए मेरी जो प्रतिबद्धता है वो हिंदुस्तान में किसी भी व्यक्ति से कमज़ोर नहीं है।